नमस्कार दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जानेंगे अगर आप भी Photoshop में कोई भी फाइल ओपन कर रहे हो और आपको ये देखने को मिल रहा है यहाँ पे कह रहा है Could not open User Desktop फिर कुछ नाम लिखा हुआ है और लिखा है SofDQT और DHT JPG Maker Missing तो सबसे पहले आप वाला फोटो देख लीजिए कहां पर है जिस फोटो को आप open करना चाहते हो तो मैं इस वाली फोटो को open करना चाहता हूँ और मुझे दिक्कत आ रही है तो इसके लिए simple तरीका है आपको कुछ नहीं करना है कोई application download नहीं करना है आपको simple इस पर right click करना है यहाँ पर आपको मिलेगा open with open with पर click करें open with पर click करने के बाद यहाँ पर आपको मिलेगा paint वाले option पर click करें और आपका फोटो यहाँ पर open हो जाएगा फिर आपको उपर फाइल में जाना है यहाँ पर save में जाना है जहाँ पर आप save करते है ओपर की तरफ save का option होता है इस पर click करें save as पर click करें ऐसा page आपके पास आ जाएगा यहाँ पर डाली अपनी file का नाम तो मैं डालता हूँ photo file और आपको यह ऐसा हिराने देना है इसमें changing नहीं करनी है save वाले option पर click कर देना है इसको cut कर दीजिए फिर यहाँ पर हमारी file यहाँ पर आ चुकी है photo file आप देख सकते हैं यह हमारी file है नई वाली फिर आपको photoshop open करना है double click करना है खाली जगह पर या right click करना है यानि इसको field से open करना है और इस बार आप अपनी नई file लीजिए तो यह पुरानी वाली file है और यह नई वाली file है हम इस पर click करते हैं open करते हैं तो हमारी file यहाँ पर open हो चुकी है तो ऐसे आप इसको इस्तिमाल करें और अपनी कोई भी file open करें वीडियो पसंद आई है वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा